नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है एक बार फिर से education for you YouTube channel पर। दोस्तों, आज सबसे ज़्यादा पूछे जाना टॉपिक जो है, जिसमें आप जानते हैं कि केंद्र शासित प्रदेश और भारत के राज्यों के विषय में बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे गए हैं, तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। साथ ही साथ आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट ये वीडियो आपको दो नंबर दिलाएगा सिर्फ दो मिनट में। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप सभी जानते हैं यहाँ पर एक प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछा गया है कि भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो देखिए, पहले नौ केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे, पर अभी वर्तमान की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। अगर सीटीईटी ने गलती की थी इस बार कि उन्होंने ना सात केंद्र शासित प्रदेश का ऑप्शन दिया था, आठ का ऑप्शन ही नहीं था या नौ का ऑप्शन दिया था, तो वो ऑप्शन गलत था। आपको बता दूँ कि आठ केंद्र शासित प्रदेश होते हैं। अभी आप यहाँ पर जो देख पा रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर, जहाँ मैंने सर्कल किया हुआ है, इसे पाँच अगस्त 2019 को इसे राज्य से हटाकर केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। तो कब बनाया गया था? 2019 में 5 अगस्त में दो नए केंद्र शासित प्रदेश बनकर आए थे, जिसमें था लेह एंड लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। और हमारे जो आठ केंद्र शासित प्रदेश है, इनके बारे में भी थोड़ा डिस्कस करते हैं। एक है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दूसरा दिल्ली है, तीसरा लक्षद्वीप है, दमन द्वीप है, चंडीगढ़ है, पांडिचेरी है, जम्मू कश्मीर है और है लेह लद्दाख। अगर इनकी राजधानियों के विषय में अगर आप देख पा रहे हैं तो ज़्यादा राजधानियों के विषय में तो पूछा जाता नहीं है। बस आप अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह की राजधानी याद रखें, पोर्ट ब्लेयर जो है, और लक्षद्वीप की राजधानी आपको याद रखनी होगी क्योंकि ये आ सकता है। तो यहाँ पर बाकी राज्यों की राजधानी या बाकी जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं, इनकी राजधानियों के विषय में पूछा नहीं जाता है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर अभी आगे चलते हैं हम लोग। और आपको एक बात ये याद रखनी है, थोड़ा सा यह नया नॉलेज है, कभी भी आ सकता है कि ये था समय जो था एक्चुअली 2019 का था और 5 अगस्त कब का समय था? 5 अगस्त 2019 का समय था, जब जम्मू एंड कश्मीर और लेह एंड लद्दाख से 370 धारा को हटाया गया था और इन्हें दो नए केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। ये आपको याद रखना है क्योंकि इसके विषय में क्वेश्चन आ सकता है, मुझे ऐसा लगता है हंड्रेड परसेंट आ सकता है। अब देखिए यहाँ पर अगर आप लोग देख पा रहे हैं तो देखिए यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश के बारे में एक छोटा सा नॉलेज आप लोगों को देना चाहूँगा जो बनकर आ सकता है, जिससे क्वेश्चन आ सकता है। अगर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ा सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तो आपका जवाब क्या होगा? तो आपका जवाब होना चाहिए दोस्तों अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह सबसे बड़ा। अगर आप क्षेत्रफल की दृष्टि से बात कर रहे हैं तो अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। और अगर जनसंख्या की दृष्टि से अगर आप बात करेंगे तो दिल्ली सबसे बड़ा है। अब सबसे छोटा कौन सा है? अब देखिए क्षेत्रफल की बात करें या जनसंख्या की बात करें, सबसे छोटा जो आता है वो लक्षद्वीप आता है। तो ये चीज़ों को याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। और अभी आगे चलेंगे, आगे चलने से पहले आप लोगों से कहेंगे कि वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए।
काफ़ी मेहनत के बाद ये वीडियो तैयार होते हैं। अभी हम आगे चलते हैं। तो भारत के राज्य कितने हैं, बात ये आती है तो देखिए भारत के 28 राज्य हैं और भारत के 28 राज्यों के विषय में, उनकी राजधानियों के विषय में पूछा जा सकता है। तो थोड़ा जल्दी से भारत के राज्य और उनकी राजधानियों को देखेंगे। देखिए आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद हो जाती है। अगर हम लोग यहाँ देखें अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर हो जाती है, असम की दिसपुर हो जाती है, बिहार की पटना हो जाएगी, छत्तीसगढ़ की रायपुर हो जाएगी, गोवा की पणजी हो जाएगी, गुजरात की गांधीनगर हो जाएगी, हरियाणा की चंडीगढ़ हो जाएगी, हिमा हिमाचल प्रदेश की शिमला हो जाएगी। इसके बाद अगर आगे हम चलें तो झारखंड में आप चलते हैं तो रांची हो जाएगी और उसके बाद कर्नाटक बेंगलोर, केरल की हो जाएगी तिरुवनंतपुरम, मध्य प्रदेश की भोपाल, महाराष्ट्र की मुंबई, मणिपुर की इम्फाल, शिलांग, मेघालय की शिलांग हो जाती है। मिजोरम की अगर देखें तो आइजोल है, ये थोड़ा सा याद रखना है क्योंकि बच्चा इसी राजधानी को भूलता है और इसी के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। साथ ही साथ आपको नागालैंड की राजधानी भी याद रखना है, कोहिमा। और साथ साथ में अगर हम चलें उड़ीसा की राजधानी आपको देखने को मिलेगी भुवनेश्वर और पंजाब की चंडीगढ़ हो जाएगी। राजस्थान की अगर आप लोग देख पा रहे हैं तो जयपुर हो जाएगी। सिक्किम की याद रखेंगे गंगटोक, तमिलनाडु की चेन्नई, तेलंगाना की हैदराबाद और त्रिपुरा की अगरतला और उत्तर प्रदेश की लखनऊ, उत्तराखंड की देहरादून और पश्चिम बंगाल की कोलकाता। तो दोस्तों ये आप लोग देख पा रहे हैं जो ये भारत के राज्य और उसके विषय में जो भी प्रश्न बन सकता था वो सभी प्रश्न हमने आपको बताए हैं। अगर डेफिनेटली अगर आप ये चाहते हैं कि आपको एक वीडियो ऐसा ट्रिकी वीडियो दूं जिससे आप ये जान जाएं, जिससे आप लोग ये समझ जाएं कि भाई यहाँ पर आप जो बंगाल की खाड़ी से या अरब सागरों के या समुद्री तट की सीमाओं से लगने वाले राज्य कौन कौन से हैं, उसके एक ज़बरदस्त ट्रिक्स आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप लिख कर जाएंगे, आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका बनाकर दिया जाएगा अगर आपके ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स होते हैं तो। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों। यहाँ पर जैसे ही सेटअप ठीक होगा रात नौ बजे की लाइव क्लासेस भी स्टार्ट होगी। जब तक आप वीडियो को लाइक करें, प्लेलिस्ट विजिट करें, फाइव मिनट्स वाले वीडियोस और एक जो पूरा ओवरऑल प्लेलिस्ट है, इन दोनों को ज़रूर विजिट करें। जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.